नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
2024 लोकसभा चुनाव से पहले सत्ता पक्ष और विपक्ष ने अपना कुनबा मजबूत करने की कवायद शुरू कर दी है। 18 जुलाई को भाजपा ने अपने NDA के सहयोगी दलों की बैठक बुलाई है। वहीं विपक्षी पार्टियां भी इसी दिन बेंगलुरु में मीटिंग करने वाली है। NDA की बैठक दिल्ली के अशोका होटल में 18 जुलाई को शाम 5 बजे से होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे। भाजपा ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने NDA में शामिल सभी दलों को न्योता भेजना शुरू कर दिया है। नड्डा ने उन दलों को भी चिट्ठी लिखकर बुलाया है जो पिछले कुछ साल में विभिन्न मुद्दों पर NDA से अलग हो गए थे। नड्डा ने शनिवार को बिहार से लोक जनशक्ति पार्टी के प्रमुख और सांसद चिराग पासवान को चिट्ठी लिखकर NDA की मीटिंग में शामिल होने का न्योता दिया है। इसके अलावा बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रमुख जीतन राम मांझी को भी बुलाया है। नड्डा के न्योते पर चिराग पासवान ने कहा, हमने समय-समय पर विभिन्न मुद्दों पर भाजपा का समर्थन किया है, लेकिन NDA की बैठक में जाना है या नहीं, इस पर अंतिम फैसला पार्टी नेताओं के साथ बैठक के बाद लिया जाएगा। सूत्रों के मुताबिक NDA की बैठक में पंजाब से अकाली दल बादल और आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू को भी बुलाने की चर्चा है। हालांकि इसकी अब तक की कोई आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है। इसके अलावा बिहार के उपेंद्र कुशवाहा और वीआईपी पार्टी के प्रमुख मुकेश सहनी को भी बैठक में बुलाए जाने की संभावना है। वहीं उत्तर प्रदेश से सुभासपा के ओपी राजभर को भी बुलाए जाने की अटकलें हैं। महाराष्ट्र से NDA की बैठक में पहली बार एकनाथ शिंदे और अजित पवार शामिल होंगे। पिछले साल एकनाथ शिंदे ने उद्धव ठाकरे से बगावत कर भाजपा के साथ सरकार बना ली थी। वे राज्य के सीएम भी हैं। इसके अलावा इसी महीने एनसीपी में भी बगावत हुई और शरद पवार के भतीजे अजित पवार ने पार्टी से अलग होकर अपने 8 अन्य विधायकों के साथ भाजपा शिवसेना के साथ सरकार में शामिल हो गए। वे राज्य के वित्त मंत्री भी हैं। इसके अलावा पूर्वोत्तर राज्यों से भी कुछ छोटे दलों के NDA की बैठक में शामिल हो सकते हैं। इनमें त्रिपुरा से टिपरा मोथा पार्टी के प्रद्योत विक्रम मानिक देव वर्मा भी शामिल है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।